आज हम लोग स्टडी करेंगे कि एक revolving electron का magnetic dipole moment कितना होता है। तो मान लीजिए electron अपनी ऑर्बिट में इस तरह से रिवॉल्व कर रहा है तो electron का मोशन ही करंट होता है, क्योंकि electron पे चार्ज होता है और चार्ज जब मूव करता है उसे कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट। तो जैसे इस Conductor में मान लीजिए एक पॉजिटिव चार्ज मूव कर रहा है इस तरह से, तो इसका मतलब कि इसमें करंट इस डायरेक्शन में मूव कर रही है। तो ये हो गया करंट लूप। और करंट लूप का अगर एरिया ए है तो इस करंट लूप का magnetic dipole moment होता है आई इंटू ए। तो बिल्कुल इसी तरह से ये electron के मूवमेंट का डायरेक्शन ये है, इस तरह से ऊपर से देख रहे हैं तो क्लॉकवाइज है, तो इसमें करंट का डायरेक्शन जो होगा एंटी क्लॉकवाइज होगा, इसका अपोजिट डायरेक्शन होगा। और इसका एरिया मान लीजिए ए है तो यहाँ पर magnetic dipole moment होगा आई इंटू ए। तो इन दोनों में कोई फर्क नहीं है। और करंट होता है rate of flow of charge, यानी कि I is equal to Q upon T. अब यहाँ पर हम निकालेंगे कि electron जब एक रिवोल्यूशन पूरा करता है, यानी एक चक्कर पूरा कर लेता है, तो इसकी इक्विवेलेंट करंट कितनी होती है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक एक चक्कर पूरा करने में जो टाइम लगता है उसे कहते हैं टाइम पीरियड। और electron पे जो चार्ज है वो है ई, तो क्यू की जगह हम ई लिख सकते हैं और टाइम की जगह पर टाइम पीरियड लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा ई अपॉन कैपिटल टी। अब ये मानते हैं कि ये electron v वेलोसिटी से मूव कर रहा है, इसकी लीनियर वेलोसिटी v है, तो वेलोसिटी होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो डिस्टेंस ये कितनी कवर करेगा यहाँ से लेके यहाँ तक, टू पाई आर. तो मान लीजिए इसका रेडियस आर है तो डिस्टेंस हो जाएगी टू पाई आर और टाइम हो जाएगा कैपिटल टी। तो ये होगा two pi r upon T, तो टी हो जाएगा two pi r upon V. तो ये टी की जगह पर हम लिख सकते हैं two pi r upon V. तो I is equal to E upon two pi r upon V, upon V का मतलब वी ऊपर चला जाएगा। तो ये मिल गई करंट। तो अब करंट के बाद चाहिए एरिया, तो एरिया सर्किल का होगा पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर m is equal to I into A जो है, इसकी जगह आई की जगह ये रख देते हैं आई की वैल्यू, और ए की जगह के ऊपर इसका एरिया लिख देते हैं पाई आर स्क्वायर. तो ये तो हो गया आई और ये हो गया पाई आर स्क्वायर. इसे काट पीट देते हैं, पाई पाई कट गया, ये एक आर इस आर स्क्वायर से कट जाएगा, तो यहाँ पे आएगा E V R by two. अब इन दोनों में यह फ़र्क है कि बार मैग्नेट हो या करंट लूप हो, इसके magnetic dipole moment को डिनोट करते हैं एम से और इसके magnetic dipole moment को डिनोट करते हैं म्यू से। तो magnetic dipole moment of revolving electron mu is equal to हो जाएगा E V R by two. अब यहाँ वी आर को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, जैसे angular momentum is equal to R into linear momentum, ये हम इलेवेंथ class में पढ़ चुके हैं। तो एंगुलर मोमेंटम को डिनोट करते हैं कैपिटल एल से और लीनियर मोमेंटम होता है मास इंटू वेलोसिटी। तो L is equal to R into mass into velocity. तो ये एम को अगर लेफ्ट में ले आते हैं तो एल अपॉन एम हो जाएगा वी इंटू आर. तो ये जो वी आर है, यहाँ भी वी आर है, इस वी आर की जगह लिख सकते हैं एल अपॉन एम, यानी कि angular momentum upon mass of electron. तो इसको सब्सटीट्यूट कर देते हैं वी आर को, तो हो जाएगा एल अपॉन एम। ये मिल गया magnetic dipole moment of revolving electron.